सभी साथियों को मेरा जोहार। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Jharkhand Polytechnic 2023 Counselling के बारे में, D2D 2023 Counselling के बारे में और काफ़ी कुछ मैं बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। अगर आप 2023 में पॉलिटेक्निक में या फिर बीटेक में नाम लिखवाना चाहते हैं, Counselling को लेकर जो भी आपके मन में प्रश्न चल रही, सभी का उत्तर इस वीडियो में उपलब्ध है। बस काम क्या करना है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और मेरा Instagram Id यहाँ आपको दिख सकता है Nanhi2022, इससे जुड़कर आप हमसे बात कर सकते हैं। ठीक है, इस वीडियो को लाइक करके शेयर भी कर दीजिएगा। देखिए Counselling क्या होता है उसको समझिए सबसे पहले। आप लोग जानते होंगे Counselling क्या होता है, बट बहुत सारे बच्चे नहीं भी जानते। तो सबसे पहले समझिए Counselling क्या होता है। Counselling मीन्स होता है कि आपने किसी इंट्रांस परीक्षा को दिया, इंट्रांस दिया, ठीक है, किसी चीज़ का भी, चाहे वो पॉलिटेक्निक वाला हो या D2D वाला। इंट्रांस देने के बाद में आपका रिजल्ट आएगा। रिजल्ट आ जाने के बाद में अब आपका मन चाह ब्रांच होगा भाई कि हमको इलेक्ट्रिकल लेना है, मैकेनिकल, सिविल, कुछ भी ब्रांच लेने का मन करेगा। फिर आपका मन करेगा कोई पार्टिकुलर कॉलेज होगा, GP Dhanbad, GP Adityapur, GP Ranchi, BIT Sindri, आपको लेने का मन होगा। तो उसी चीज़ को आपको बताना है, मतलब Counselling के माध्यम से फिल करना पड़ता है अपना प्रीफरेंस को, उसी को हम लोग Counselling कहते हैं। मतलब एक प्रोसेसिंग के द्वारा बताते हो JCECEB को कि आपको कौन सा ब्रांच कौन सा कॉलेज में पसंद है, अगर ये नहीं मिलता है तो क्या ले सकते हो, वो नहीं मिला, मतलब आप मैक्सिमम प्रीफरेंस को भरते हो कि ये नहीं तो ये सही, ये नहीं तो ये सही। इस तरह होता है ना ट्रेन में कि पहले देखते हो एसी, एसी खाली है, एसी नहीं खाली, तो देखते हो नॉन एसी में स्लीपर बोगी खाली है, वो भी नहीं तो फिर लास्ट में टू सीटर बुक करके जाते हो क्योंकि आपको जाना है उस जगह पर, डेस्टिनेशन में पहुँचना है। उसी प्रकार से अगर जीपी आदित्यपुर में आपको इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल नहीं मिल पा रहा तो आप जीपी आदित्यपुर में C B C L B sorry C S लेना चाहेंगे, उस सब चीज़ को Counselling कहते हैं। अब समझते कितने रैंक वाले बच्चों को आराम से गवर्नमेंट वुमेन्स पॉलिटेक्निक कॉलेज मिल जाता है, GWP। तो देखिए बहन छात्रों का ये कॉलेज होता है, इसमें अगर आपका रैंक टेन हज़ार दस हज़ार तक भी रहेगा तो आपको आराम से इसमें मनचाहा ब्रांच मिल जाएगा। अगर आपका रैंक बीस हज़ार भी रहेगा तो आपको इसमें आराम से एडमिशन्स मिल जाएगा। मेरे बातों को गौर कीजिएगा, दस हज़ार रैंक रहेगा तो मन चाह ब्रांच मिलेगा, बीस हज़ार तक रैंक रहेगा तो मन चाह आपको कॉलेज मिल सकता है। कॉलेज नहीं मतलब आपका एडमिशन हो सकता है। इसमें ब्रांच मन चाह नहीं मिलेगा क्योंकि साठ साठ ही सीट होता है, कहीं कहीं तो फोर्टी फाइव सीट्स हैं, मतलब इतना रैंक में आपको आराम से इसमें मिल सकता है। बट कब, जब बहुत सारी बहन छात्र GWP में इंटरेस्ट ना दिखाते हुए जीपी में दिखाएगी, या फिर बहुत सारी बहन ऐसी होती है जो केवल इंट्रांस देती है, उसको एडमिशन नहीं चाहिए होता, तब आपको इतना रैंक में मिलेगा। अन्यथा अगर सभी बहन जो लोग फॉर्म भरी जिनका रैंक दो हज़ार चार हज़ार होगा, ये सभी लोग WP के पीछे भागेगी ना, तो उस वक्त आपको दस हज़ार भी नहीं जाएगा, इससे कम रैंक में ही सीट फुल हो चुका होगा। बात करते हैं हम लोग जीपी मतलब गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक का, तो इसमें लगभग आपको पाँच हज़ार तक में आपका सीट्स फुल हो जाता है। सब बच्चे लोग प्रेफरेंस को भरते हैं और कि इसमें लगभग आपको पैंतीस सौ को पैंतीस सौ सीटें हैं।
जो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में केवल पैंतीस सौ सीट है, ये रियलिटी है। आप अगर सीट मैट्रिक्स को देखिएगा जब लॉन्च होगा तब आप सीट को काउंट कर लीजिएगा। बहुत सारे यूट्यूबर क्या कहेंगे, दस हज़ार सीट है, बीस हज़ार सीट है, कितनों नंबर में एडमिशन हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। ऐसा तब होता है जब लास्ट लास्ट में काउंसलिंग में सीट्स बचती है, तब वैसा कंडीशन में कितना रैंक वाले बच्चे को भी ले लिया जाता है। बट स्टार्टिंग का पहला काउंसलिंग, सेकेंड काउंसलिंग में कम रैंक रहेगा तभी हो पाएगा। रैंक कैसे डिसाइड होता है, तो आपका कितना पॉलिटेक्निक में नंबर आया, इससे आपका रैंक डिपेंड होता है। अगर नंबर आपका बहुत अच्छा रहा तब आपका रैंक क्या होगा कि नज़दीक होगा, मतलब दस होगा, सौ होगा, इस तरह। नंबर बहुत ज़्यादा ख़राब कर दिए, मतलब डेढ़ सौ में लेके आया दस नंबर, तो आपका रैंक आएगा बीस हज़ार, तीस हज़ार, तो इसमें रैंक ख़राब हो जाता है, ठीक है। बीआईटी का क्या कंडीशन है, तो बीआईटी सिंदरी में ज़्यादा सीट नहीं है। कितना सीट है, तो लगभग सत्तर अस्सी सीट्स होता है सभी ब्रांचों को मिलाकर, इसमें प्रोडक्शन भी, इंडस्ट्रियल भी, बहुत सारी ब्रांचों को लेकर। तो अगर बीआईटी में चाहिए एडमिशन D2D के द्वारा, तो आपका रैंक अगर 200 के अंडर में रहता है तो आपको बीआईटी आराम से मिल जाएगा, कोई भी ब्रांच मिलेगा। बट अगर आपको मनचाहा ब्रांच चाहिए कि नहीं इलेक्ट्रिकल लेके पढ़ना है, मैकेनिकल लेके पढ़ना, उस वक्त में आपको 50 से 60 रैंक रहेगा तभी आपको बात को सुना जाएगा। इससे अधिक रैंक वाले को क्या मिलता है, फिर ऑप्शनल मिलता है, इंडस्ट्रियल मिल गया, केमिकल मिल गया, इस तरह, क्योंकि दो गो चार गो सीट्स ही रहता है खाली। आपका आरक्षण देखना पड़ेगा कि जनरल में हो कि ओबीसी में हो कि एससी में हो कि एसटी में, सब चीज़ को देखना पड़ता है, ठीक है। और एक बात याद आई मुझे बीआईटी से कि अगर किसी को D2D की परीक्षा की तैयारी करना 2024 का मद्देनज़र रखते हुए, जो भी पॉलिटेक्निक में पढ़ रहे हैं, तो आप नाम सुनेंगे डायनेमिक रीजनोन्स एकेडमी, जो अभिषेक कुमार के द्वारा चलाया जाता है। उसमें क्या है कि बहुत सारे बच्चे जो होते हैं जो ऑफलाइन मोड में नहीं पहुंच के पढ़ पाते हैं, डायरेक्टली इनसे कांटेक्ट करते हैं। ये लोग ऑनलाइन कोचिंग चलाते हैं जो बहुत ही कम फी में होता है। और इनका पूरा टीम क्या है, बीआईटी सिंदरी का ही है, मतलब फैकल्टी वाले सब सिंदरी के होते हैं, तो इनसे जुड़कर आप पढ़ सकते हो। ये अच्छा गाइडलाइंस आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। अब हम लोग वापस अपना टॉपिक पर आ जाते हैं कि अगर आपका रैंक ख़राब हुआ तो क्या होगा। देखिए रैंक ख़राब है कि अच्छा, इस पर चिंता मत कीजिएगा, पहले फोकस कीजिए कि आपको मन चाह ब्रांच लेना, क्योंकि ब्रांच ऐसा चीज़ है जो ज़िंदगी भर साथ रहने वाली है। इस तरह मैट्रिक का सर्टिफिकेट साथ रहती है ना आपकी, कितना परसेंटेज है सब पूछ देता है मैट्रिक, कितना भी टॉपर रहिए लाइफ में कहीं पहुँचेगा जब पूछेगा मैट्रिक में कितना परसेंटेज है, उस तरह से ब्रांच साथ में चलने वाला है आपको लाइफ टाइम तक। इसी फील्ड में नौकरी लीजिएगा, पढ़ाई कीजिएगा, अपना लाइफ स्टाइल बिताइएगा। तो ब्रांच को देखना है, भले कॉलेज आपको जीपी में मन चाहा ना मिल, अगर पीपीपी मोड में भी मिल जाता है फ्री सीट, तो आप ब्रांच पे फोकस कीजिएगा, ठीक है। बाद बाकी जो बातें होगा काउंसलिंग को लेकर, किस तरह से ब्रांच पे फोकस करना, किस तरह कौन सा ब्रांच बहुत अच्छा है। देखिए अच्छा खराब मैं नहीं बताऊंगा, मैं सब ब्रांच के बारे में तारीफ़ कर दूंगा कि हाँ इस ब्रांच को लेकर क्या पढ़ सकते हो, क्या पढ़ने को मिलता है, किस तरह का जॉब मिलता है, ये मैं बता दूंगा। बात बाकी ब्रांच कौन सा चुनना है ये आपको डिसाइड करना है। मेरे लिए माइनिंग बेस्ट है, बात बाकी हो सकता है आपके लिए माइनिंग बेस्ट ना रहे, आपके लिए आपका इंटरेस्ट इलेक्ट्रिकल में हो, तो मैं ब्रांच का मतलब समझा दूंगा कि कौन सा ब्रांच को लेकर क्या पढ़ना पड़ता है तीन साल तक, उसके बाद क्या कहाँ कहाँ जॉब मिल सकता है, उसके आगे आप लोग खुद से देख लीजिएगा। वीडियो मेरा बहुत सा टॉपिक तो आने वाली लगातार, पर कब आएगी जब आप लोग इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत सारी बातें मैं कह रहा हूँ, बता रहा हूँ, बट आप लोग जुड़ नहीं रहे, जुड़िए, अच्छा लगेगा, आपके टाइम पे वीडियोस आते रहेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।